This is Planet Institute. We will cover all syllabus of SSC, Banking, Railway and all other competitive exams, inferior of cost on our channel. So, सबसे पहले हम quantitative start करेंगे. इसमें पहला topic होगा हमारा percentage का होगा. और percentage start करने से हमें फाइदा ये होगा कि इसके related जितने भी topics हैं, जैसे कि profit and loss, simple interest and compound interest, mixture and allegation, ratio and proportion, data interpretation. ये सभी topics हमारे easily cover हो जाएँगे. So, study carefully and be continued. Thank you. सबसे पहले जानते हैं कि percentage का meaning क्या होता है? Meaning of percentage. तो इसका जो meaning होता है, वो होता है per hundred. Per hundred. Per means each, या every. और hundred means hundred. अगर मेरे पास कोई number है, percentage में लिखा है 20%. तो 20% को क्या लिखूँगा मैं? 20 out of hundred. इसका मतलब यह हुआ, कि 20 out of hundred. Hundred में से 20. तो इसको अगर मैं fraction में change करना चाहूँ. जानते हैं कि fraction में कैसे change करते हैं? इसको divide कर देंगे 20 से. ये क्या आएगा? 1 divided by 5. एक बटे 5. अगर 20% मेरा, एक बटे 5, यानि 1 divided by 5 के equal है. इसका मतलब यह हुआ, अगर में ले पास कोई number है 5, उसका मैं 20% लूँगा, 5 का 20% लूँगा, तो वो जो numerator में नंबर आएगा, वो आएगा 1. 5 का 20% 1 के equal होगा. इसका मतलब सीधा-सीधा यह होता है, कि 5 का अगर मैं 20% लूँगा, 1 के equal होगा. इसी तरीके से, अगर मैं लेता हूँ 25%, तो इसको fraction में change करेंगे. Fraction में कैसे है? डिवाइड बाइ 100 कर देंगे. तो डिवाइड बाइ 100 किया, कितना आया यह? 1 divided by 4. 4 का 25%, 1 के equal हुआ. इसका सीधा-सीधा मतलब यह होता है. और मैं अगर इसका उल्टा लेता हूँ, मेरे पास fraction में कोई number है. माले मेरे पास है 1 by 5. और मैं इसको change करना चाहता हूँ, कि यह percentage में कितना होगा, तो मैं सीधा-सीधा क्या करूँगा? 100 से multiply कर दूँआ. 100 से multiply किया, कितना आया? 20. तो यह आ गया, 20% के equal आ गया. I hope कि यह समझ में आया होगा, कि percentage को fraction में या ratio में कैसे change करते हैं, और जो ratio है, fraction है, उसको percentage में कैसे change करते हैं. तो next, आगे चाहते हैं. जैसे मेरे पास कोई number है, 1 है, 1 का मैं अगर fraction, sorry, percentage में लिखुआ हैं, तो 1 equal होता है मेरा 100% के equal. उसी तरीके से 1 by 2, 50% के equal होता है, और 1 by 3, 33 is 1 by 3%. 1 by 4 हो जाएगा मेरा 25% के equal, 1 by 5, 20% के, और 1 by 6, 16 is 2 by 3% के equal हो जाएगा. इसी तरीके से 1 by 7, 14 is 2 by 3% के equal हो जाएगा, 1 by 8, 12 is 2, 1 by 2% के, और 1 by 9, 11 is 1 by 9% के, और 1 by 10, 10% के equal हो जाएगा. इसी इस basis पे हम कुछ examples देखते हैं, जैसे कि, पूछा जाता है, 20% of 30, किसके equal होगा, 20% को मैं लिखूँगा, 20% है मेरा ये, इसको सीधा मैंने directly लिख लिया, 1 divided by 5 into 30, तो ये कट जाएगा 5 से, कितना आजाएगा, मेरा 6 के equal, तो ये 6 आंसर हो जाएगा, दूसरा example लेते हैं, example है, 37 is 1 by 2% of, 66 is 2 by 3% of 24, अब यहाँ पर देखेगा, हम कैसे solve करते हैं, अगर इस तरीके से percentage में आ जाए, तो उसे हम पहले fraction में change करेंगे, 37 is 1 by 2% को, अगर मेरे पास कोई नंबर है, 37 is 1 by 2%, तो इसको पहले हम क्या करेंगे, fraction में ratio में लिख करेंगे, कैसे, 37 into 2, कितना हुआ, 74 plus 1, यानि 75 divided by 2 into 100, divided by 100 करेंगे, 25 से, इसको divide कर देंगे, तो यह आ जाएगा, 3 by 8, तो जहां पे भी मेरा, 37 is 1 by 2% होगा, उसको मैं डारेक्टली लिख सकता हूँ, 3 by, divided by 8, 66 is 2 by 3% को, इसको क्या करेंगे, fraction में change करेंगे, 3 into 66, 198 plus 2, कितना हो गया, 200 divided by 3, और, 100 से divided कर देते हैं, जब ratio में change करते हैं, तो 2 0 से 2 0 कट जाएगी, कितना आ जाएगा, 2 by 3, यानि इसकी जो value होगी, ratio में वो आजाएगी, 2 by 3, and 24 को क्या लिखेंगे, into 24, तो मेरा ये आजाएगा, काट देंगे, 8 या 24, आंसर आजाएगा, 6, ठीक है, ये आंसर है, next question क्या है मेरा, 183 is 1 by 3% of, 187 is 1 by 7% of, 240, same type का question है, 183 is 1 by 3% of, 187 is 1 by 7% of, 240, इसका हमें निकालना है, सोरी यहाँ पर क्या है, 1 by 2% of, इसका हमें निकालना है, क्या अंसर आएगा, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, 100% plus, 83 is 1 by 3%, इसको लिखेंगे, 100 plus, 87 is 1 by 2%, इन्टू, 240, यह लिख सकते हैं, 100% को, हम लिखेंगे, 1, 83 is 1 by 3%, मेरा क्या होगा, अगर मैं इसको सोल करता हूँ, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर, अगर मैं 5 से मल्टिपलाई कर देता हूँ, इस साइड में भी, और इस साइड में भी, दोनों साइड में, तो यह हो जाएगा, 5 by 6, और उस साइड में 5 से, मल्टिपलाई करेंगे, तो यह आएगा, 83 is 1 by 3%, परसेंट के एक बल होगा, आप मल्टिपलाई करके देखि लिजेगा, यहाँ पर आएगा, 5 divided by 6, इन्टू, 100 परसेंट को क्या लिखते हैं, 1 पलस, यहाँ पर आएगा, 7 by 8, यह 1 by 8 है मेरे पास, 1 by 8 कहाँ पर है, यह है दोनों साइड में, 7 से मल्टिपलाई कर दीजेगा, इधर भी और इधर भी, तो यह आजाएगा, 7 by 8, इन्टू, 240, तो इसे सोल करेंगे, LCM लेंगे, कितना आएगा यह, 6 plus 5, 11 by 6, और यहाँ पर 8 plus 7, यह कितना हो जाएगा, 15 divided by 8, इन्टू, 240, इसको काट देंगे, 8 तिया 24, 6 पंजे 30, 15 पंजे 75, कितना हो जाएगा, 11 इन्टू, 75, मल्टिपलाई करेंगे, कितना हो जाएगा, 11 इन्टू 5, 55, 55, 11 इन्टू 7, 77, plus 5, 82, 825 आंसर, यह, objective, of percentage, में जो होता है, वो होता है, compare करना, अब कैसे compare करते हैं, माल्य दो students है, एक है राम, और एक है, श्याम, दो student है मेरे पास, एक राम है, एक श्याम है, माल्य इसने, जो marks गेंड किये हैं, वो है 60, और इसने जो गेंड किये हैं, वो है 40, तो अगर मैं पूछना चाहूँ कि, इसमें से किस के marks जादे हैं, किस students के marks जादे हैं, तो आप सभी कहेंगे, कि राम के जो marks हैं, वो जादा हैं, क्योंकि उसने 60 marks गेंड किये हैं, लेकिन अगर मैं कहूँ, ये हैं out of 100, और ये हैं out of 50, तो किस के marks जादा हुए, तो यहाँ पर percentage, matter करती हैं, हम percentage निकालते हैं, इसके जो percent आएंगे, वो आएंगे 60%, यहाँ से percentage निकालेंगे, ये कितना आएगा, 4 by 5 into 100, तो कितना आजाएगा, 80%, यानि इसने जो गेंड किये हैं, वो किये हैं 80% marks, तो अब बताईए, किस के marks जादा हैं, तो आप कहेंगे, कि स्याम के जो marks हैं, वो जादा हैं, क्योंकि इसने 80% marks गेंड किये हैं, percentage का, वो है compare करना, एक और जानते हैं, इसी तरह टाइप का एक question करते हैं, मालिया A की जो income है, वो है 120 rupees, और जो B की income है, वो है 150 rupees, A की जो income है, वो है 120 rupees, और B की है 150 rupees, और अब यहाँ पर पहला question बनता है, कि A, B का कितने percent है, A, जो है, वो B का कितने percent है, तो simple क्या करना है, A, A की जो income है, वो लिखेंगे, divide by, जो B की income है, किस से compare कर रहा है, B से compare कर रहा है, A, B का कितने percent है, into 100, तो यह कितना आ जाएगा मेरा, 0 से 0, 3 से कार देंगे, 4 by 5, यानि, 4 by 5 किसके equal होता है, 80 percent के, यहां से भी निकाल सकते हैं, जैसे 20 percent है, दोनों साइड में, 4 से मड़ी पलाएगर दो, इधर 4 से मड़ी पलाएगर आएगे, कितना आएगा, 80 percent, और इधर 4 by 5, 4 by 5, डारेक्टली हम लिख सकते हैं, 80 percent के equal होगा, second question मेरा बनता है, कि जो B है, B A का कितने percent है, B की income कितनी है, 150, A की कितनी है, 120, दोनों को डिवाइड कर दिया, कितना आया, 5 by 4, इंटू 100 करेंगे, percentage निकालने के लिए, और यह आ जाएगा मेरा, 125 percent, यानि B जो है, वो A का 125 percent है, third question मेरा बनता है, A, B से, कितना percent कम है, third मेरा question क्या बनता है, कि जो A है, वो B से, कितना percent कम है, यहाँ पर देखेंगे difference, difference कितना है, 30 का, 30 का difference है, A, B से, comparison किस से कर रहा है, B से, 30 divided by 5, कितना आजाएगा, 1, divided by 5, इंटू 100 करेंगे, percentage निकालने के लिए, कितना आजाएगा, 20 percent, fourth question बनता है, कि जो B है, यह जो B है, वो A से कितने percent जादा है, जो B है, वो A से कितने percent जादा है, तो दोनों का difference, दोनों का difference है, 30 का, किस से compare कर रहा है, A से, तो A की जो इंकम है, 120, तो यह कट जाएगा, कितना जाएगा, 1 divided by 4, और 1 by 4 किस के equal होता है, 25 percent के, तो यह आजाएगा मेरा, 25 percent, I hope की एग्जामपल, अच्छे से आपको समझ में आया होगा, question के और बढ़ते हैं, question है, कि इफ चिनू सेल्ली is 30 percent less than शीनू, then what percent more than शीनू सेल्ली than चिनू, सीदा सीदा question यह है, एक चिनू है, और एक है शीनू, चिनू की जो सेल्ली है, वो 30 percent less than है शीनू से, यानि 30 percent को अगर मैं fraction में या ratio में लिखना चाहूँ, तो कितना लिखूँगा मैं, 30 out of 100, यानि 3 by 10, उसने कहा, चिनू की जो सेल्ली है, वो सीनू से कितनी कम है, 30 percent, मैं माल लेता हूँ, जो सीनू की सेल्ली है, जिससे compare कर रहा है, वो हमेशा denominator में आएगा, जिससे भी compare कर रहा है, यह आप ध्यान रख लीजएगा, जिससे भी compare करेगा, वो denominator में आएगा, मैं उन्हें माल लिए कि, जो सीनू की सेल्ली है, वो 10 है, यानि सीनू की सेल्ली हो गई 10, अब इसका 30%, 10 का 30%, यह मैंने पहले ही study में बताया था, कि जो denominator में होता है, उसका उतना ही percent, numerator में आता है, तो denominator में 10 है, इसका 30% numerator में क्या है? 3, तो 10 का 30% 3, 3 less than है, चीनू की सेल्ली, सीनू से 30% less than है, सीनू की 10 है, तो इसकी कितनी हो जाएगी, 10 माइनस 3, यानिके 7, अब यहां से question solve हो जाएगा, अब चीनू की सेल्ली है, 7 और सीनू की है 10, अब दोनों का difference कितना है, 3 का, अब पूछ रहा है कि, जो सीनू की सेल्ली है, वो चीनू से कितने percent जादा है, तो निकाल देंगे, कितने percent है, वैसे कितनी जादा है, 3, कितने पर, 7 पर, 3 by 7 into 100, ठीक है, 1 by 7 किसके equal है मेरा, 14 is 2 by 7 के, तो 3 से multiply कर दो, साइड में, इदर 3 से multiply करेंगे, 3 by 7, यानि 3 by 7 किसके equal हो जाएगा, उधर भी, 3 से multiply कर देंगे, यही मेरा answer होगा, I hope कि यह समझ में आया होगा, next question है, if 16 is 2 by 3 percent, is added in itself, then result becomes 4956, result क्या होता है, 4956, find the number, number हमें निकालना है, 16 is 2 by 3 percent को मैं क्या लिखूंगा, 1 by 6, इसका मतलब यह हुआ कि मेरा अगर number 6 है, उसका 16 is 2 by 3 percent कितना होगा, 1, इस में मैं 66 में, इसका 16 is 2 by 3 add कर दूँ, तो कितना हो जाएगा, यानि 1 add करने पे, कितना हो जाएगा, 7, और 7 दिया है मेरा, 4956 के, यानि 7 unit 4956 के equal, 1 unit किसके equal होगा, 4956 divided by 7, कितना होगा, 708 और मेरा जो number है, मैंने माना 6, तो 6 unit किसके equal होगा, 708 into 6, कितना आ जाएगा ये, 5, 6, 4, 8, sorry, 4, 2, 4, 8, 4, 2, 4, 8, मेरा क्या होगा, 5, 4, 5, 5, 6,